नमस्कार, स्वागत है आपका Nisha ki pyari rasoi में। और आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ईजी बिल्कुल नए तरीके की मिठाई, जो बनाने में जितनी आसान है खाने में उतनी स्वादिष्ट है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं काजू Milk cake. तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो चलिए देखते हैं हमने ये स्वादिष्ट सी मिठाई कैसे बनाई है। तो इसके लिए हमने यहाँ लिए टुकड़े वाले काजू और इसका हम एक फ़ाइन पाउडर बना लेंगे। आप चाहें तो खड़े वाले काजू भी ले सकते हैं, लेकिन यहाँ मैंने टुकड़े वाले लिए हैं, ये पीसने में ज़्यादा आसान होता है। तो इस तरीके से हम इसे पाउडर बना लेंगे और पाउडर बनाने में इसे छान लेंगे अच्छे से, जिससे इसमें कोई भी गुठलियाँ या फिर इसके टुकड़े ना रहें। तो इसके बाद हम इसमें चार बड़े चम्मच घी, देसी घी के डाल देंगे। और यहाँ हमने देसी घी का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो रिफाइंड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन देसी घी में कोई मिठाई, देसी घी में बहुत अच्छा स्वाद आता है उसका। तो यहाँ चार चम्मच मैंने देसी घी डाला है और इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। और इसको मिलाने के बाद हम इसमें डाल देंगे आधा गिलास दूध। ये रूम टेम्परेचर पे है, बहुत ज़्यादा गर्म या बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं है, नॉर्मल टेम्परेचर पे है ये दूध। तो हम इसे मिला देंगे और इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे और इसे अच्छे से मिलाएंगे जिससे इसमें गुठलियाँ ना रहें। फ्रेंड्स, वीडियो पूरा देखा करिए, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को प्लीज़ पूरा देखें और वीडियो कैसी लगती है हमें कमेंट्स ज़रूर करें। और छोटा सा काम और करा करिए कि लाइक का बटन ज़रूर दबा दिया करिए। तो इस तरीके से हम इसे फेंट लेंगे और फेंटने के बाद हम इसे चार से पाँच मिनट के लिए इसी तरह छोड़ देंगे, तब तक कि हम इसकी चाशनी बना लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए हमने लिए कटोरी चीनी और इसमें हम डाल देंगे आधा कटोरी पानी। हमें सिर्फ एक तार की चाशनी बनानी है, बहुत ज़्यादा हमें गाढ़ी या फिर पतली नहीं बनानी है। हमें सिर्फ एक तार की चाशनी बनानी है जो बहुत ही जल्दी से बन जाती है। चीनी को हम उबलने देते हैं और इसमें हम क्रश करके इलायची पाउडर भी डाल देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी एक तार की चाशनी बल्कि बिल्कुल तैयार है। तो इसमें हमने जो काजू का पेस्ट बना के रखा था उसे हम डाल देते हैं। और गैस की फ्लेम इस समय हम स्लो ही रखेंगे, नहीं तो इसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी अगर हम इसे जल्दी से नहीं चलाएंगे तो। तो इस तरीके से हम इसके पेस्ट को डाल देते हैं और इसे लगातार फेंटते हुए चलाएंगे। जो इसमें गुठलियाँ रहेंगी वो ख़त्म हो जाएंगी। ये देखिए इसमें काफ़ी गुठलियाँ हैं, तो इस तरीके से लगातार हम फेंटते हुए चलाएंगे तो काफ़ी अच्छे से गुठलियाँ इसकी ख़त्म हो जाएंगी और काफ़ी ये सॉफ्ट हो जाएगा। ये देखिए कितना अच्छा इसकी गुठलियाँ ख़त्म हो गई हैं। इस तरीके से हम इसे दो से तीन मिनट के लिए और चलाएंगे। इसके बाद एक और काम करना है फ्रेंड्स, हमें एक साइड गैस पे हल्का तेल गरम, घी गरम कर लेना है। और घी में बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना क्योंकि हम बीच बीच में डालेंगे। तो मैंने घी पहले से गर्म करके रख चुक रखा है। ये देखिए मैंने इतना घी गर्म कर लिया है। तो आप भी एक साइड गैस में घी गर्म कर लीजिए क्योंकि हमें बैचेज में डालना है और ठंडा घी बिल्कुल भी इसमें नहीं डालना है, नहीं तो दानेदार बिल्कुल नहीं बनेंगे। तो हमें याद रखिए कि घी गर्म ही डालना है। तो हम यहाँ पहला बैच डाल देंगे। ये देखिए घी डालते कैसे बबल्स बनने लगे हैं। तो यहाँ हमने दो चम्मच घी डाला है, इसको फिर से मिला देंगे। हमने यहाँ पे कम से कम तीन से चार चम्मच घी का इस्तेमाल किया है बाद में, और जो पहले डाला है वो अलग डाला है। तो कुल मिला के लगभग हमें सौ से डेढ़ सौ ग्राम तक का घी लग गया है हमारा इसमें और काफ़ी अच्छी मिठाई बनके तैयार हुई है। तो हम इसे इस तरीके से लगातार चलाते हुए भून लेंगे। हमें इसे काफ़ी और सूखा करना है और बीच बीच में हम इसमें घी डालते जाएंगे।
काजू Milk cake हमारा बनकर बिल्कुल लगभग में तैयार हो गया। तो हम इसमें दो चम्मच घी और डालेंगे गरम और इसे चला लेंगे। और चलाने के बाद हम क्या करेंगे, किसी थाली, ट्रे या फिर किसी बर्फ़ी जमाने वाले प्लेट में हम इसे पहले से ही बटर पेपर या फिर घी लगा के रख लेंगे, जिससे हमें इसे जमाने में आसानी हो। और इस तरीके चलाते हुए अब हम गैस की फ्लेम को बंद करने वाले हैं, क्योंकि ये देखिए पूरी अच्छी तरीके से इसका तली छोड़ दे रहा है। तो हमारा लगभग में ये तैयार हो गया है। हम दो से तीन मिनट के लिए और पकाएँगे। इसके बाद ये देखिए कितना अच्छे से ये तली को छोड़ दे रहा है। तो अब ये काफ़ी अच्छे से जम जाएगा। तो अब इन सब क्या करते हैं, एक थाली में ट्रांसफ़र कर देते हैं, जिसमें हमने पहले से घी लगा रखा है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने थाली में ट्रांसफ़र कर दिया। हल्का ठंडा होने के बाद इसमें हम चाकू से कट लगा देंगे, जिससे बाद में निकलने में आसानी हो, नहीं तो बाद में जमने के बाद कट्स अच्छे से नहीं लग पाते हैं। तो इस तरीके से हम चाकू से कट लगा देते हैं। आप अपने पसंदीदा कोई भी कट लगा सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, काजू Milk cake हमारा एक घंटे के रेस्ट करने के बाद, ठंडा होने के बाद काफ़ी अच्छे से जम चुका है और सुपर सॉफ्ट सुपर टेस्टी हमारी ये मिठाई बनके झटपट से तैयार हो गई है। तो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।